सरदी का मौसम सुरू हो चुका है और इस मौसम में रंग बिरंगी सब्जियों के साथ पूरी मार्कीट में रोनक आ गई है इसके साथ यह अलग लग तरही की सब्जियों का सेवन कर अपनी सिहत को सवस्थ बनाय रखने का सही समय भी आ गया है लेकिन इसी कड़ी में हम बात कर रहे हैं हरी मटर के बारे में हरी मटर एक ऐसी सब्जी है जैसे सारे ही लोग पसंद करते हैं साथ ही सौस्थ रहने के लिए इसका सेवन काफी फाइदे मंद होता है इसमें प्रोटीन, फाइबर, विटामिन, फोस्पोरस, पोटेशियम, आईरन, मैगनीसियम, कोपर और स्याही जिसे पोशक तत्ता होते हैं ऐसे में आईए आपको बताते हैं मटर का सेवन कर आप किन किन बीमारियों से निजात पा सकते हैं सबसे पहले तो आपको बता दें कि मटर में विटामिन A, अलफा केरोटीन और बीटा केरोटीन के अच्छी मातरा होती है जो आँखों के लिए बेहद फाइदे मंद होती है हर रोज कच्छे मटर द्रिष्टी को τेज करता है कम कॉलेस्टेल के इसतर मटर रूज खाने से कॉलेस्टेल practically मेरें मेरे यह यह संब्स्स बंदे सामय करें इसलिए किर्पिया इसे अपने आहार में जरूर सामिल करें इसके साथ आपको पता दे कि एंटी इंफ्लेमेंटरी और एंटी ऑक्सिडेंट के गुणों से भरपूर होने के कारण इसका सेवन दिल को कई बीमारी से लड़ने की ताकत देता है इसमें मौझूद प्रोटीन हड भी मजबूत होती हैं कि क्योरैन हल डेक से फ्रिजवान खान की रिपोर्ट है हुआ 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 है हुआ है हुआ है तो अ